काला चादू को कोई नकारात्मत रूप से हमेशा कोई ना कोई परवर्ती के साथ लेकर आ जाता है जिसकी वज़ा से हर किसी का घर बैपार तक वेपकार हो जाता है या फिर नस्टी ही हो जाता है हमेशा कुछ लोग ऐसे होते हैं कि काला चादू खड़ने की परवर्ती को लेकर हमेशा चिंतिद रहते हैं और जिसकी वज़ा से वह हमेशा अपने बैपार को खो देते हैं नस्ट होने की परवर्टी को देखकर वह हमेशा तुखित हो जाते हैं जिसकी वज़ा से उनके चीवन में सभी दिन चर्या चलने वाले सभी बिगड़नी शुरू हो जाती है उन्हें नुकसान होने लगता है जिस नुकसान को देख कर वह हमेशा अपने दिल को ही बैठा जाते हैं यानि की दूख हो जाता है जिसकी वज़ा से वह अपनी परवर्ती को ठीक नहीं कर पाते हैं काला जादू ऐसा जादू है जो हमेशा लोग एक दूसरे के जलन में कर देते हैं और जलन होने की बज़ा से दूसरे का नुपसान करते रहते हैं और यदि आपके जीवन में ऐसा ही कुछ है आपको लग रहा है कि आपके जीवन में जितने भी काम थे जो सुचारू रूप से चल रहे थे लेकिन अब आकर बंद हो गए हैं या फिर नज्ट होते ही जा रहे हैं तो उसके लिए जरूरी है कि आपको छुपाई कर लीजिए यदि काला जादू होगा तो दूर हो जाएगा नमबर एक यदि आप अमाश्या के दिन अपने बैपारी आफे आपके उपर बुरी नजर है तो उसके लिए निवो का इस्तेमाल कर सकते हैं आप निवो को उतार कर किसी भी बहते हुए चल में प्रवाहित कर दीजिए ऐसा करने से आपके उपर हुआ काला जादू समाप्त हो और आपकी जो उपर बाधाई हैं वे सभी समाप्त हो जाएंगी नमबर तीन हनुमान जी का रोज हनुमान चारीसा पड़े या फिर श्रोथ भी पर सकते हैं जिससे कि आपके उपर आई बाधा आद दूर हो सके नमबर चार यदि आप नहाते हैं तो नहाने के सब्यारी की सुभा नहाने के समय तो उसी के दो चारपते अपने नहाने वाली बाटी में डाल दीजिए और उससे इसनान कीजिए आपके उपर जो भी बाधाई होंगी वेह भी समाप्त हो जाएंगी हो सके तो दूर्गा मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं या फिर दूर्गा आपका श्रोत पर सकते हैं ऐसा करने से भी काला चादू दूर होता है तो यह आसान से उपाएं यदि आप करते हैं तो आपके उपर जो काला साया है वेह दूर हो जाएगा मेरी इस वीडियो को लैक शेर और सब्सक्राइबर करना ना भूले